दोस्तों आपने देखा पिछले मुकाबले में हमने एक तरफा सबको हरा दिया था और केवल दो खिलाड़ियों से हमारी मेगा ग्रैंड लीग चूक गई, वरना दोस्तों हम डेढ़ करोड़ रुपए पक्का जीत जाते। दोस्तों मैंने आपको बताया था कि अपनी टीम में आपको दो दो खिलाड़ियों को चेंज जरूर करना है। दोस्तों आज भी पहले मैच की तरह ये मुकाबला बहुत ही तगड़ा होने वाला है, बहुत अच्छा मैच होने वाला है ग्रैंड लीग खेलने वालों के लिए। तो ऐसा आप आज चाहते हो कि भाई उनचास रुपये से और दो करोड़ रुपए जीतना, डेढ़ करोड़ रुपए जीतना, रैंक वन लेके आना, तो ऐस ये वीडियो आपके ही लिए है। दोस्तों एक तरफ होने वाली है केन विलियमसन की सेना, न्यूजीलैंड की टीम बहुत तगड़ी टीम है। एक तरफ दोस्तों छोटी टीम होने वाली है नीदरलैंड की। दोस्तों Scott Edward versus Kane Williamson ये मुकाबला होने वाला है, जो कि खेला जाएगा 9 अक्टूबर वाले दिन दोपहर के 2 बजे से, और ये वर्ल्ड कप का छठवां मुकाबला है जो कि राजीव गांधी स्टेडियम में मुकाबला होगा हैदराबाद के मैदान पे। दोस्तों आप भी चाहते हो इस मुकाबले में बहुत सारा पैसा जीतना, एक तरफा सबको हराना, तो गाइस इस वीडियो को आपको लाइक जरूर करना पड़ेगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबाइए और नोटिफिकेशन पे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों बात कर लेते हैं पहले यहाँ पे कि भाई इस मैदान पे जो मुकाबले खेले गए हैं उनकी बात करेंगे, मगर दोस्तों उससे पहले आपको बता देता हूँ पिच रिपोर्ट। दोस्तों ये पिच हो सकती है कैसी? दोस्तों ये पिच होती है, यहाँ पर बल्लेबाजों को भी हेल्प मिलती है, गेंदबाजों को भी हेल्प मिलती है, स्पिनर को हेल्प मिलती है पहली पारी में, दूसरी पारी में यहाँ पे स्पिनर को हेल्प नहीं मिलती है, बल्लेबाजों को दोस्तों यहाँ पे हेल्प बहुत ज़्यादा मिलती है। दोस्तों पिच रिपोर्ट ये कहती है, ठीक है। अब आपको बताता हूं इस मैदान पे जो खेले गए हैं ना लास्ट मुकाबले, वो क्या कहते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देखिए, टोटल 8 वनडे मुकाबले खेले गए हैं। समझते जाना एक एक पॉइंट को दिमाग में, ठीक है, फिर ये मत कहना अमित भाई आपने बताया नहीं। 8 में से 5 मुकाबले पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं और 3 मुकाबले बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं। यानी कि दोस्तों इस पिच पे बड़ा स्कोर बन जाता है और उसको छोटी जो टीम होती है वो दोस्तों चेज नहीं कर पाती है, बड़ी टीम आसानी से चेज भी कर लेती है। ये भी एक उल्टा लफड़ा यहाँ पे इस पिच पे। दोस्तों 8 मैचों में से दोस्तों पहली इनिंग का जो एवरेज स्कोर है इस मैदान पे 288 है, यानी दोस्तों 300 तो भाई एवरेज स्कोर है यहाँ पे। हाईएस्ट स्कोर इस मैदान पे बनाए 350 रन, लोएस्ट स्कोर यहाँ पे बनाए 174 रन। अब दोस्तों जो 8 वनडे मुकाबले खेले गए ना, 8 में से 200 से नीचे एक भी बार नहीं बना है, 0 बार स्कोर बना है।
और 200 से और 250 के बीच में तीन बार यहाँ पे स्कोर हुआ है और 250 से 300 के बीच में स्कोर यहाँ पे दो बार हुआ है और तीन बार यहाँ पे स्कोर हुआ है 300 के पार। दोस्तों दोनों बड़ी टीमें हैं, सॉरी एक छोटी टीम है न्यूजीलैंड, एक बड़ी टीम है। अगर न्यूजीलैंड की टीम इस मैदान पे पहले बल्लेबाजी करती है तो यहाँ पे 300 के प्लस भी स्कोर आपको देखने के लिए मिलेगा, वरना 150 लास्ट 200 तक पहुंच सकती है नी-, netherlands की टीम। दोस्तों इस मैदान पे आखिरी के जो वनडे मुकाबले खेले गए चार, आप उनको देखोगे तो यहाँ पे पाकिस्तान ने बनाए भाई दो सौ छियासी, netherlands की टीम ने बनाए 205, लगभग पहुंच गई थी। मगर दोस्तों छोटी जैसी टीम 205 बना सकती है यार, इस बात को सोचो। इस मैच में पेसर को मिली ओवरऑल 12 विकेट, स्पिन को मिली यहाँ पे 6 विकेट, यानी कि आधी विकेट यहाँ पे मिली है स्पिन गेंदबाजों को। उससे पहले मुकाबला हुआ यहाँ पर इंडिया ने बनाए तीन सौ उनचास रन, न्यूजीलैंड की टीम इसको चेज नहीं कर पाई और ऑल आउट हो जाती है उनचास दशमलव दो ओवर में। इसमें दोस्तों 14 विकेट मिलती हैं किसको, पेसर गेंदबाज को, और स्पिन को मिलती है मात्र 3 विकेट। उससे पहले मुकाबला हुआ ऑस्ट्रेलिया इंडिया में, ऑस्ट्रेलिया ने बनाए पहले बल्लेबाजी करते हुए 236 रन, इंडिया ने भाई 240 बना दिए मात्र 4 विकेट खोकर 48.2 ओवर में। पेसर को मिली 6 विकेट, स्पिन को मिली 5 विकेट। यहाँ पे लगभग दोस्तों दोनों को बराबर विकेट मिली है। उससे पहले मुकाबला खेला गया श्रीलंका इंडिया के बीच में, श्रीलंका ने बनाए अड़तालीस दशमलव दो, दो ओवर में ऑल आउट होने के बाद 242 रन। इंडिया ने भाई मात्र 4 विकेट खोई और 44.1 ओवर में बना दिए 245 रन और स्कोर को चेस कर लिया, मुकाबले को जीत लिया। यहां पर दोस्तों पेसर को मिली कितनी विकेट, 5 और 2 7 विकेट, और स्पिन को मिली यहां पे ज्यादा 9 विकेट। ओवरऑल बात करें तो पहली पारी में आप यहां पे देखिए पेसर को 21 विकेट मिली है, दूसरी पारी में 18 विकेट मिली है, लगभग दोस्तों बराबर सी है पहली और दूसरी पारी में। ओवरऑल बात करें तो उनतालीस विकेट यहाँ पे पेसर को मिली है और स्पिन को यहाँ पे मिली है 23 विकेट। मगर दोस्तों एक बात का आपको थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान रखना होगा, स्पिन दोस्तों दूसरी पारी में विकेट कम निकालते हैं, पहली पारी में ज्यादा विकेट निकालते हैं। पहली पारी 15 विकेट है स्पिन के और दूसरी पारी में गेंदबाजी कराते हुए मात्र 8 विकेट हैं। तो आपको पहली पारी में स्पिन को यहाँ पे तवज्जो देनी है, मगर दोस्तों दूसरी पारी में आप स्पिन को ड्रॉप करके भी चल सकते हो। दोनों टीमों के बीच में कुल मिलाकर के 4 हेड टू हेड वनडे मुकाबले खेले गए हैं। 4 में से 4 भाई यहाँ पे न्यूजीलैंड की खतरनाक टीम ने जीते हैं, netherlands की टीम एक भी मुकाबला नहीं जीत पाई है। पिछले 5 वनडे मैचों की बात करें तो न्यूजीलैंड की टीम 5 में से 3 वनडे मुकाबले जीत कर आ रही है, जबकि एक का रिजल्ट नहीं निकला और एक में हार का सामना करना पड़ा।
netherlands की टीम पिछले पांच में से मात्र दो मुकाबले जीती है और तीन मुकाबले हारी है। ये दोस्तों netherlands की प्लेइंग इलेवन है। डेविन कॉनवे के साथ आपको यहाँ पे बिल यंग या फिर केन विलियमसन ओपनिंग करता हुआ नजर आएगा। उसके बाद तीन नंबर पे रचिन रविंद्र, चार नंबर पे डेरिल मिचेल, पांच नंबर पे टॉम लेथम कप्तान एंड विकेट की बल्लेबाज, छह नंबर पे ग्लेन फिलिप्स, सात नंबर पे मार्क चैपमैन, आठ नंबर पे जिम्मी नीसम, नौ नंबर पे मिचेल सेंटनर और भाई दस नंबर पे मैट हेनरी जो कि खतरनाक गेंदबाज है, और ग्यारह नंबर पे ट्रेंट बोल्ट, ये तो सबका बाप है भाई, ठीक है। तो ये प्लेइंग इलेवन होने वाली है न्यूजीलैंड टीम की। अब बात करें भाई न्यूजीलैंड टीम की ओर से आपको किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, डेथ में कौन गेंदबाजी करेगा, स्टार्टिंग के ओवर कौन डालेगा। तो भाई ट्रेंट बोल्ट, जी हाँ दोस्तों ट्रेंट बोल्ट, और ये कौन है दोस्तों, ट्रेंट बोल्ट के साथ मैट हेनरी, मिचेल सेंटनर, ये दोस्तों स्टार्टिंग के ओवर डालेंगे और जो डेथ में गेंदबाजी करेंगे वो करेंगे ट्रेंट बोल्ट, मैट हेनरी और जिम्मी नीसम, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपसे बात करूं कि भाई ये बताओ कि यहाँ पर डेविन कॉनवे का रिकॉर्ड कैसा है, डेविन कॉनवे चलेगा नहीं चलेगा। तो आज आप एक बात देखो, यहाँ पे डेविन कॉनवे ने लास्ट मुकाबले बनाए एक सौ बावन रन नाबाद, उससे पहले अठहत्तर, उससे पहले जीरो सात नौ चौदह, उससे पहले एक सौ ग्यारह नाबाद। इस टीम के खिलाफ पहली बार खेलेगा। इस मैदान पे एक मुकाबला खेला, उसमें मात्र दस रन बनाए। बिल यंग की बात करें तो आज रिसेंट फॉर्म बहुत खराब है, जीरो बारह सत्तर जीरो अट्ठावन, मतलब आप यहाँ पे मान के चल सकते हो पिछली छः सात मैचों में केवल एक मैच में यहाँ पे अट्ठावन रन की पारी आई है, वरना ये बंदा बिल्कुल फ्लॉप है। हेड टू हेड में तीन मैचों में 224 रन है, 112 का एवरेज है भाई, मतलब हेड टू हेड में दोस्तों इसका प्रदर्शन बहुत तगड़ा होता है। तो आप चाहो तो आज बिल यंग को ट्राई करना पक्का अपनी टीम में, मैं आपसे बोल रहा हूं, खास तौर पे ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना भाई, इसको कोई नहीं लेगा और ये बंदा आग लगा देगा, आपको बता रहा हूं पक्का, ठीक है। अब दोस्तों केन विलियमसन रिसेंट फॉर्म देखो सैंतीस चौवन, पहली बार खेलेगा इस टीम के खिलाफ और उस मैदान पर भी पहली बार खेलेगा। बड़ा खिलाड़ी है, लेना चाहो तो ले, ले सकते हो, वैसे मैं इसको लेकर के चलूंगा ही। रचिन रविंद्र दोस्तों मैं आपको पिछले मुकाबले में बताया था, रचिन रविंद्र दोस्तों मेरा ट्रम्प खिलाड़ी आज, और आप रचिन रविंद्र को कप्तान जरूर करना। बहुत से लोगों ने बात मानी, उनका तो बल्ले बल्ले हो गई, मगर दोस्तों बहुत से लोगों ने हल्के में ले लिया, वो हार गए। तो यार मेरी बात जब मैं आपसे बोलूँ ना कोई बात तो उसको दिमाग में डाला करो थोड़ा सा। रचिन रविंद्र आप यहाँ देखो एक सौ तेईस रन एक विकेट, दस रन जीरो विकेट, उससे पहले जीरो रन, उससे पहले इकसठ रन चार विकेट भाई। इस मैदान पे पहली बार खेलेगा और इस टीम के खिलाफ भी पहली बार खेलेगा। डैरिल मिचेल दोस्तों 25 रन एक विकेट रिसेंट फॉर्म, उनसठ रन नाबाद जीरो विकेट, चार रन दो विकेट, हेड टू हेड में पहली बार खेलेगा। इस मैदान पे एक मुकाबला खेला है, नौ रन बनाए हैं और भाई दो विकेट निकाले हैं, तो आप इसको पक्का लेकर के चलना।
ऑलराउंडर वाला प्रदर्शन ये करने वाला है। और आज मिचेल सेंटनर नहीं बल्कि दोस्तों आज तो आप डैरिल मिचेल को कप्तान जरूर करना। टॉम लेथम दोस्तों रिसेंट फॉर्म बावन, अट्ठावन, तेरह, तीन, उन्नीस, उनसठ। दोस्तों रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छी है और तीन मैच खेले हैं netherlands टीम के खिलाफ, एक सौ इकहत्तर का एवरेज है भाई और एक सौ इकहत्तर रन बनाए हैं। एक मैच खेला है इस मैदान पे और चौबीस रन लगाए हैं। तो आप इस खिलाड़ी को लेकर के पक्का चलना टॉम लेथम को। ग्लेन फिलिप्स दोस्तों रिसेंट फॉर्म देखो आप, दो विकेट, उससे पहले तैंतालीस रन जीरो विकेट, तीन रन जीरो विकेट, पच्चीस रन जीरो विकेट। सामने वाली टीम के खिलाफ पहली बार खेलेगा इस मैदान पे, एक मैच में ग्यारह रन लगाए थे, ओवर नहीं कराए थे, मतलब गेंदबाजी नहीं कराई थी, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको आज ड्रॉप करके चल सकते हो। मार्क चैपमैन दोस्तों बहुत गंदी फॉर्म से जूझ रहा बंदा, मैं इसको ड्रॉप करके ही चलूंगा। अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे जिम्मी नीशम की, कि यार जिम्मी नीशम कैसा है खिलाड़ी, इसको लें कि ना लें। तो ऐस आप एक नज़र देखो यहाँ पे जीरो विकेट लास्ट वाले मैच में, उससे पहले चौदह रन जीरो विकेट, तैंतीस रन एक विकेट, उससे पहले सत्तावन रन नाबाद। पहली बार खेलेगा इस मैदान पे और इस टीम के खिलाफ भी, तो आप लेना चाहो तो ले भी सकते हो, क्योंकि यार ओवरऑल दस मैच खेले हैं, दस मैचों में वनडे में दो सौ तिरानवे रन है, तैंतीस का एवरेज है बल्लेबाजी से और दस मैचों में मात्र तीन विकेट हैं। तो यार मैं चाहूँगा इसको ड्रॉप करना, ठीक है। मिचेल सेंटनर दोस्तों कहीं ना कहीं से ये बंदा पॉइंट दे ही जाता है। लास्ट मैच में दो विकेट निकाले, उससे पहले सोलह रन एक विकेट, उससे पहले नाबाद एक रन और दो विकेट, फिर चार रन एक विकेट, फिर तीन विकेट। पहली बार खेलेगा netherlands टीम के सामने, इस मैदान पे एक मुकाबला खेला था, उसमें सत्तावन रन लगाए थे और एक विकेट भी निकाला था। तो आप मिचेल सेंटनर को लेकर भी चल सकते हो आज, पक्का लेना भाई मिचेल मिचेल सेंटनर को आज, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मैट हेनरी की बात करें तो भाई मैट हेनरी को आप देखो यहाँ पे तीन विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट, दो विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट, एक विकेट। दो मैच खेला है सामने वाली टीम के खिलाफ, पांच विकेट निकाल रखे हैं, मैदान पे पहली बार खेलेगा। तो ये मेरा ट्रम्प होने वाला है आज दोबारा से, फिर आपको बता दे रहा हूँ। स्टार्टिंग में गेंदबाजी करेगा और विकेट पक्का निकालेगा, एक दो विकेट, तीन विकेट, और एंड में डेथ में भी करेगा भाई। तो भाई इसका तो चार पांच विकेट आप लिख लो, तीन विकेट से ज़्यादा लिख लो, मैं आपसे अभी बता रहा हूँ। Trent Boult head to head में पहली बार खेलेगा, वेन्यू पे पहली बार खेलेगा। रिसेंट फॉर्म आप देख लो यहाँ पे, एक विकेट, दो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, पांच विकेट, तीन विकेट, चार विकेट। भाई क्या फॉर्म में चल रहा है बंदा भाई, ग्यारह मैच में उनतीस विकेट चटका रखे हैं भाई ने दो हज़ार बाईस और तेईस के अंदर, ठीक है। अब दोस्तों बात कर रहे हैं netherlands की प्लेइंग इलेवन की। क्या netherlands की प्लेइंग इलेवन क्यों क्या होने वाली है। मैक्स ओडाउड के साथ आपको ओपनिंग करता हुआ नजर आएगा इंडिया का खिलाड़ी विक्रमजीत सिंह, इंडिया खिलाड़ी नहीं यार, इंडिया का रहने वाला था ये। उसके बाद तीन नंबर पे कॉलिन अकरमैन, बेस्डी लीडा, बहुत तगड़ा खिलाड़ी भाई। बेस्डी लीडा को मैंने कैप्टन किया था अपनी ग्रैंड लीग में पिछले मुकाबले में। और आज क्या प्रेडिक्शन है आपको बताऊंगा वीडियो में, बने रहिए एंड तक।
पाँच नंबर पे तेजा आएगा, छह नंबर पे स्कॉट एडवर्ड आएगा जो कि कप्तान है और विकेट कीपिंग भी करता है। सात नंबर पे साफिक जुल्फिकार, आठ नंबर पे are van D Merwe और नौ नंबर पे लॉगन वैन बीक, दस नंबर पे आर्यन दत्त और ग्यारह नंबर पे मिक्रेन। दोस्तों ये प्लेइंग इलेवन होने वाली है नीदरलैंड टीम की। अब बात करें नीदरलैंड की ओर से आपको किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है। उससे पहले आप यहाँ पे एक नजर डालो, जो डेथ में गेंदबाजी करेंगे वो दोस्तों कौन कौन है। यहाँ पे डेथ में गेंदबाजी यहाँ पे करेंगे बेस्ट डी लीडा, लॉगन वैन वीक और मिक्रेन। और स्टार्टिंग में ओवर कौन डालेगा, आर्यन दत्त और वैन वीक और कॉलिन अकरमैन। तो आप इस हिसाब से टीम बनाना। अब दोस्तों यहाँ पे एक नजर डालते हैं हम खिलाड़ियों के स्टेट्स की ओर। मैक्स ओडाउड ओपनिंग करेगा, बहुत गंदी फॉर्म से जूझ रहा है बंदा भाई, बहुत गंदी फॉर्म से जूझ रहा है। पाँच रन, जीरो रन, सात रन, तैंतीस रन, बीस रन, पैंतीस रन, क्या फॉर्म है भाई। न्यूजीलैंड के खिलाफ तीन मैचों में मात्र सात का एवरेज है भाई। ड्रॉप करके चलूंगा स्टार्टिंग में ट्रेंट बोल्ट इसकी विकेट लेगा। और आज मैं आपसे बोल रहा हूं ट्रेंट बोल्ट को आज आप ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में, किसी भी टीम में कप्तान ट्राई जरूर कर सकते हो। ये दोस्तों ट्रंप खिलाड़ी आज का होने वाला है कैप्टनसी के लिए। विक्रमजीत सिंह बावन रन लास्ट वाले मैच में पाकिस्तान के खिलाफ, उससे पहले नौ, तेरह रन दो विकेट, चालीस रन जीरो विकेट। दोस्तों कहीं ना कहीं से पॉइंट दे ही जाएगा, तो आप इसको लेकर के चल सकते हो। पच्चीस की बल्लेबाजी करता है सामने टीम के खिलाफ, इस मैदान पर भी इसका फॉर्म अच्छा है, एक मैच में बावन रन लगा रखे हैं, तो आप विक्रमजीत सिंह को लेकर के चल सकते हो। कॉलिन अकरमैन दोस्तों सात रन, सॉरी सत्रह रन दो विकेट, इकतीस रन नाबाद, छह रन एक विकेट, फिर आठ रन। पहली बार खेलेगा न्यूजीलैंड के सामने, इस मैदान पे एक मैच में सत्रह रन लगाए थे और दो विकेट निकाले थे, तो आप इसको लेकर के चलना। बेस्ट डी लीडा दोस्तों मस्त खिलाड़ी है भाई, मस्त पिक है। लास्ट मुकाबले में पाकिस्तान के खिलाफ सड़सठ रन चार विकेट भाई, अपना कप्तान था, एक तरफा इसने जिता दिया स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में भी, ठीक है। वाइस कैप्टन हमारा गलत हो गया था बस, वरना हम ग्रैंड लीग में नंबर वन आया थे। उससे पहले जीरो रन दो विकेट, फिर तीन विकेट, फिर दोस्तों अठारह रन जीरो विकेट। दोस्तों विकेट निकालता ही है बंदा। सामने वाली टीम के खिलाफ तीन मैचों में पैंसठ रन लगा रखे हैं, बाईस के एवरेज से बल्लेबाजी की है और विकेट नहीं मिला है। मगर यार यहाँ पर यह दोस्तों सोचने वाली बात है। तो अगर आप आज इसको कप्तान करने की सोच रहे हो तो भाई मत करना मेरे हिसाब से, आज कप्तान कप्तान मत करना इसको। इस मैदान पे भी दो आप यहाँ पे देख सकते हो, एक मैच में सड़सठ रन है, मैदान पे अच्छा भाई, एक मैच में सड़सठ रन और भाई चार विकेट, जो कि पाकिस्तान के खिलाफ यहीं पे खेला था ये बंदा। तो यार मैदान को देखते हुए ले सकते हो, मगर दोस्तों मैं आपको कहूँगा कि आप सीबीसी ट्राई मत करना।
तेजा दोस्तों ड्रॉप करके चलूंगा बिल्कुल मैं इसको। पाँच जीरो दस क्या भाई, सामने वाली टीम के खिलाफ भी बेकार है, एक मैच खेला वेन्यू पे मात्र पाँच रन है। स्कॉट एडवर्ड जीरो चौदह एक पच्चीस चार सड़सठ नाबाद। सामने वाली टीम के खिलाफ एक मैच में मात्र सोलह रन है, पाँच का एवरेज है। इस मैदान पे एक मैच में जीरो रन है। दोस्तों मैं इसको भी ड्रॉप करके चलूंगा। हमने यहाँ पे केवल एक खिलाड़ी लिया है विक्रमजीत सिंह, ध्यान रखना, ठीक है। उसके बाद साकिब जुल्फिकार दोस्तों दस रन जीरो विकेट दो wicket zero wicket zero wicket दो विकेट। सामने वाली टीम के खिलाफ पहली बार खेलेगा। इस मैदान पे एक मैच में दस रन और जीरो विकेट, इसको भी मैं ड्रॉप करने के बारे में सोचूंगा। दोस्तों रोलैफ वेंडर वू मरवी, ठीक है, यहाँ पे आप देखो zero wicket दो wicket zero wicket zero wicket तीन विकेट। इस मैदान सॉरी सामने वाली टीम के खिलाफ एक मैच में दो विकेट और इस मैदान पे भाई ज़्यादा विकेट नहीं मिला है, मात्र एक मैच खेला उसमें विकेट नहीं मिली थी। मगर दोस्तों आज ये हमारा ट्रम्प खिलाड़ी होगा, इसको आज विकेट पक्का मिलेगी, इस बात का नोट कर लो आज अभी से आप। उसके बाद दोस्तों लोगन वैन वीक, इसके बारे में मैंने आपको बताया था पहले कि भाई ये बंदा कमाल का है। दोस्तों देखो आप यहाँ पे लास्ट वाले मैच में एक विकेट निकाला, उससे पहले नौ रन नाबाद दो विकेट, उससे पहले दो विकेट, उससे पहले दो विकेट। सामने वाली टीम के खिलाफ मात्र तीन मैचों में सात विकेट है, यानी कि डबल विकेट निकालता है। एक मैच में दो विकेट बंदा निकालता है न्यूजीलैंड टीम के खिलाफ। इस मैदान पे एक मैच में एक विकेट है। ओवरऑल आप देखोगे दो हज़ार बाईस और तेईस के अंदर ओवरऑल इक्कीस मैचों में अट्ठाईस विकेट बंदा ले चुका है, तो आप लेकर के चल सकते हो इसको। रिसेंट फॉर्म देखो आप आर्यन दत्त की, तो भाई एक विकेट जीरो विकेट एक विकेट जीरो विकेट तीन विकेट एक विकेट, दो मैच खेला न्यूजीलैंड के खिलाफ और दो विकेट निकाले हैं। एक मैच खेला है इस मैदान पे एक विकेट निकाला है, तो आप इसको ड्रॉप करके चल सकते हो इजीली मेरे हिसाब से। पॉल वैन मिकरन दोस्तों मैं इसको ड्रॉप करूंगा आज, क्योंकि इस मैदान पे पहली बार खेलेगा, सॉरी हेड टू हेड में पहली बार खेलेगा, मैदान पे एक मैच खेला मात्र एक विकेट है, तो यार कोई ज़्यादा खास नहीं है। रिसेंट फॉर्म आप देखोगे यहाँ पे मिकरन की तो एक wicket zero wicket zero wicket दो विकेट दो विकेट दो विकेट। भाई की रिसेंट फॉर्म तो अच्छी है, मगर दोस्तों यार पिछले मैचों में यहाँ पे ज़्यादा विकेट नहीं निकाल पा रहा है, इस वजह से मैं इसको नहीं ले रहा हूँ। दोस्तों जो आपको फाइनल टीम मिलेगी वो आपको मिलेगी मेरे Telegram चैनल पे। भाई आपको पता चलेगा, Telegram पे जाओ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा कि अमित भाई ने कौन कौन से खिलाड़ी लिए हुए हैं। दोस्तों टॉस होने के बाद मैं आपको वहीं पे टीम दूंगा स्मॉल लीग की और ग्रैंड लीग की। फटाफट जाओ Telegram को ज्वाइन कर लो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना। All the best, thank you.